भारतीय टीम गुरुवार की सुबह को इंग्लैंड दौरे के लिए रवाना हो गई है। भारतीय टीम की तस्वीरें BCCI के आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर साझा की गई है। लेकिन सबसे हैरानी वाली बात यहां ये रही कि भारतीय कप्तान रोहित शर्मा बाकी साथी खिलाड़ियों के साथ दिखाई नहीं दिए। अब रोहित शर्मा की गैर मौजूदगी को लेकर फैंस ने BCCI के ऊपर सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। आपको बता दें कि भारत को इस दौरे पर एकमात्र टेस्ट, 3 वनडे और 3 T20 मुकाबले खेलने हैं। टेस्ट के लिए पहले ही भारतीय टीम का चयन किया जा चुका है, लेकिन वनडे और T20 अंतर्राष्ट्रीय के लिए अभी टीम का ऐलान नहीं किया गया। आपको बता दें कि इस दौरे के लिए अभी उप कप्तान KL Rahul की फिटनेस पर कोई भी जानकारी नहीं मिली है। KL Rahul इस सीरीज का हिस्सा होंगे या फिर चोट के चलते बाहर हो जाएंगे, इस बारे में अभी भी कोई अपडेट नहीं मिली है। हालांकि ऐसी खबरें सामने आई थी कि राहुल इंग्लैंड दौरे से पहले फिट हो जाएंगे और जल्द ही भारतीय टीम का हिस्सा भी बनेंगे। आपको बता दें कि भारत को इस दौरे पर जो एकमात्र टेस्ट खेलना है वो साल 2021 में खेली गई 5 टेस्ट मैचों की सीरीज का हिस्सा है। पिछले साल कोरोना के चलते 5वां टेस्ट मैच अस्थायी रूप से स्थगित कर दिया गया था, जो इस साल 1 जुलाई को खेला जाएगा। भारतीय टीम इस वक्त मौजूदा टेस्ट सीरीज में 2-1 से आगे चल रही है। भारत ने पिछले साल 4 टेस्ट मैचों में 2 टेस्ट मैच जीतकर सीरीज में बढ़त बना ली। अगर भारतीय टीम ये इकलौता टेस्ट मैच जीत जाता है तो फिर भारतीय टीम सीरीज 3-1 से अपने नाम कर लेगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।